संस्कृत निधि चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम कक्षा 6 के लिए निर्धारित संस्कृत पाठ्य पुस्तक का चतुर्थ पाठ पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है गंगा नदी। और आज के वीडियो में हम इस संपूर्ण पाठ का हिंदी अनुवाद और अभ्यास कार्य देखेंगे। तो पहले देखते हैं पाठ का हिंदी अनुवाद। पाठ का शीर्षक है गंगा नदी। गंगा नदी पवित्रा प्राचीना विशाला च अस्ति। गंगा नदी पवित्र, प्राचीन, च और विशाला विशाल है। तो पवित्रा, प्राचीन और विशाला गंगा के विशेषण हैं। क्योंकि गंगा स्त्रीलिंग पद है तो विशेषण में भी स्त्रीलिंग पद का प्रयोग हुआ है। इसीलिए जब भी आप हिंदी से संस्कृत में अनुवाद करते हैं तो हमेशा विशेषण विशेष्य में समान विभक्ति वचन का प्रयोग होता है। इयं गंगा हिमालयात निस्सरति। यह गंगा हिमालय से निकलती है। गंगायाः तटे, गंगा के तटे तट पर, अनेकानि अनेक, तीर्थस्थलानि तीर्थस्थल, सन्ति हैं। अस्याः तीरे इसके तीरे अर्थात तट पर, हरिद्वारम हरिद्वार, प्रयागः प्रयाग, वाराणसी च और वाराणसी, प्रसिद्धानि प्रसिद्ध, तीर्थस्थल, सन्ति हैं। प्रयागे प्रयाग में, गंगा यमुनयोः गंगा और यमुना का, यमुनयोः में द्विवचन है तो गंगा और यमुना का संगमः अस्ति संगम है, अर्थात वहां पर इन दोनों नदियों का मेल होता है, मिलन होता है। सरस्वती नदी, सरस्वती नदी, तत्र वहां, गुप्तगामिनी इति जनश्रुति वर्तते, कि सरस्वती नदी वहां गुप्तगामिनी अर्थात गुप्त रूप से चलने वाली है, इति इस प्रकार की जनश्रुति अर्थात लोगों की मान्यता है, कहावत है, लोगों में कहावत है, वर्तते है, ऐसी जनश्रुति है अर्थात लोग ऐसा कहते हैं। गंगायाम स्नानम पुण्यदायकम मन्यते। गंगायाम गंगा में स्नान पुण्यदायक मन्यते माना जाता है। संप्रति इस समय गंगायाः जलम गंगा का जल प्रदूषितम दृश्यते प्रदूषित दिखाई देता है। औद्योगिक अवकर प्रवाहेण मलिन जल विसर्जनेन अन्यैश्च कारणैः गंगायां मालिन्यं दृश्यते। क्या कारण है उस गंगा जल के प्रदूषित होने का? तो औद्योगिक अवकर प्रवाहेण अर्थात औद्योगिक अर्थात उद्योगों से निकलने वाले, अवकर कहते हैं कचरे को, तो उद्योगों के कचरे के प्रवाहिण प्रवाह से, मलिन जल विसर्जनेन मलिन अर्थात गंदे, जल विसर्जनेन जल के विसर्जन से, च और अन्य कारणैः और भी कुछ अन्य कारणों से गंगायाम गंगा में मालिन्यम दृश्यते अर्थात मलिनता दिखाई देती है। फिर से देखिए इस पंक्ति को, औद्योगिक कचरे के प्रवाह से, मलिन जल के विसर्जन से और अन्य कारणों से गंगा में मलिनता दृश्यते देखी जाती है या दिखाई देती है। गंगायाम गंगा में ये जीवाः जो जीव निवसंती रहते हैं, तेषाम उन पर, ऊपरी उनके ऊपर, अपि भी संकटम वर्तते संकट है। कि गंगा में जो जीव रहते हैं उनके ऊपर भी संकट है। गंगायाः जले गंगा के जल में मीनाः, मीनाः अर्थात मछलियां, कच्छपाः अर्थात कछुए, इत्यादयः इत्यादि भवन्ति होते हैं। अर्थात ये मीन अर्थात मछलियां, कछुए आदि जो जीव हैं वो गंगा के जल में रहते हैं। ये जो जलस्य जल के प्रदूषण निवारणे प्रदूषण निवारण में सहायकाः भवन्ति, सहायका भवन्ति अर्थात सहायक होते हैं। कि ये जो जीव रहते हैं गंगा नदी में, ये कि ये अर्थात जो जलस्य जल के प्रदूषण निवारणे प्रदूषण निवारण में सहायका भवन्ति सहायक होते हैं। परम अर्थात किंतु मानवाः मनुष्य ने स्वस्वार्थ पूर्तये अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए, स्व अर्थात अपने, स्वार्थ अर्थात अपने स्वार्थ की पूर्तये पूर्ति के लिए, तान अपि मारयन्ति उनको भी मारते हैं। अर्थात ये जो जीव जंतु हैं ये प्रदूषण निवारण में सहायक होते हैं, किंतु मनुष्य अपनी स्वार्थ पूर्ति के लिए उनको भी मारते हैं या मार देते हैं। संप्रति इस समय गंगायाम गंगा पर बहुबंध निर्माणीन, बहु अर्थात अनेक, बंध कहते हैं बांध, कि अनेक बांधों के निर्माणीन निर्माण से तस्याः उसका, तस्याः गंगायाः के लिए आया है अर्थात गंगा के लिए आया है, तो अनेक बांधों के निर्माण से उसका अबाध प्रवाह अर्थात जो अबाधित प्रवाह है गंगा का, वह अबाध प्रवाह रोध्यते रोका जा रहा है। कि अभी क्या कर रहे हैं लोगों ने, एक तो जितने भी जीव जंतु हैं वहां पर गंगा में उनको मार दिया है और वहां पर गंगा के ऊपर बांध निर्माण किया जा रहा है, जिससे जो गंगा का अबाध प्रवाह है जिसको कोई बाधित नहीं कर सकता, उस बांध निर्माण से उसको बांधा जा रहा है, उसको रोका जा रहा है।
पूर्वम पहले, गंगायाम पोताः नौकाः च चलन्ति स्म। पूर्वम अर्थात पहले, गंगायाम गंगा में, पोताः बोलते हैं जहाज को, कि जहाज, च नौका और नावें, नौका अर्थात नावें, चलन्ति स्म चलती थी, पोताः जहाज, नौकाः नावें, एव ही यात्रा साधनानि आसन, कि नावें ही यात्रा के साधन थे। कहने का तात्पर्य है प्राचीन काल में गंगा में पोत अर्थात जहाज और नौका अर्थात नावें चलती थी और ये जो जहाज और नावें थी ये ही यात्रा के साधन थे। इदानीम अभी, मनोरंजनाय गंगायाम नौकाः दरीदृश्यन्ते, कि इस समय मनोरंजनाय अर्थात मनोरंजन के लिए गंगायाम गंगा में नौकाः दरीदृश्यन्ते नावें दिखाई देती हैं। अगर हम वहां जाते हैं तो वहां ऋषिकेश में राफ्टिंग होती है तो वो मनोरंजन के लिए होती है। अभी प्राचीन काल में तो ये क्यों चलती थी? क्योंकि वो यात्रा का साधन थी इसलिए। और इस समय ये जो नौकाएं चलती हैं वो मनोरंजन के लिए चलती हैं। गंगायाः संरक्षणेन गंगा के संरक्षण से इमानी तीर्थ स्थलानि ये तीर्थ स्थल संरक्षितानि संरक्षित भविष्यन्ति होंगे, कि गंगा के संरक्षण से ही ये तीर्थ स्थल संरक्षित होंगे। अर्थात जब हम गंगा को बचाएंगे, ये प्रदूषित और सब नहीं करेंगे, तो ही हम जो गंगा के किनारे जो तीर्थ स्थल है उनको संरक्षित कर पाएंगे। इदानीम अब इस समय भारत सर्वकारः, भारत सर्वकारः अर्थात सरकार, कि इस समय भारत सरकार गंगायाः स्वच्छतायाः कृते, गंगायाः अर्थात गंगा की स्वच्छतायाः कृते स्वच्छता के लिए मंत्रालयस्य मंत्रालय का निर्माणं कृत्वा निर्माण करके नमामि गंगे नमामि गंगे योजनां संचालयति योजना को चला रही है। कि इस समय भारत सरकार गंगा की स्वच्छता के लिए अर्थात सफाई के लिए मंत्रालय का निर्माणं कृत्वा निर्माण करके नमामि गंगे, ये उस योजना का नाम है, नमामि गंगे योजना योजना को संचालयति। तो भारत सरकार जो है वो गंगा की सफाई के लिए उन्होंने एक मंत्रालय का निर्माण किया है और नमामि गंगे नामक एक योजना चला रही है जिसके अंतर्गत गंगा की स्वच्छता को रखा गया है। उत्खनन अनंतरम, यहाँ पर दो पद हैं, उत्खनन अनंतरम, दीर्घ संधि हो गई है तो उत्खनन अर्थात खुदाई के अनंतरम पश्चात इदम प्रमाणम प्राप्तम, यह प्रमाण प्राप्तम अर्थात मिला है या प्राप्त हुआ है, यत की गुप्त गामिनी नदी सरस्वती, की गुप्त रूप से चलने वाली नदी सरस्वती इदानीमपि अभी भी प्रवहति बहती है।
अर्थात फिर से देखिए कि खुदाई के पश्चात इदम प्रमाणम प्राप्तम, यह प्रमाण प्राप्त हुआ है कि गुप्त गामिनी नदी सरस्वती अभी भी प्रवहती अर्थात बहती है। तो जो लोग कहते हैं कि यहाँ पर यमुना और गंगा के अतिरिक्त सरस्वती भी है जो कि गुप्त रूप से यहाँ बहती है, तो उत्खनन अर्थात जब यहाँ खुदाई हुई तो उसके बाद ये प्रमाण मिले हैं कि यहाँ पर सरस्वती नदी अभी भी बह रही है। तो ये है इस पाठ का हिंदी अनुवाद और ये है पाठ के अंत में आए हुए शब्दार्थ और ये है पाठ का अभ्यास कार्य। तो पहला प्रश्न है प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। तो ये देखिए, ये जो अंडरलाइन किए हुए शब्द हैं इनका केवल आपको उत्तर लिखना है, बाकी जो वाक्य है वो ऐसे का तैसा आ जाएगा। तो पहला प्रश्न है, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। उसके अंतर्गत पहला प्रश्न है कस्याः तटे अनेकानि तीर्थस्थलानि सन्ति। तो कस्याः के स्थान पर आ जाएगा गंगायाः। गंगायाः तटे अनेकानि तीर्थस्थलानि सन्ति। प्रयागे कयोः संगमः अस्ति? प्रयागे गंगा यमुनयोः संगमः अस्ति। मीनाः कच्छपा च कुत्र निवसन्ति? मीनाः कच्छपा च गंगायाः जले निवसन्ति। पूर्वं यात्रा साधनानि कानि आसन्? तो पूर्वं यात्रा साधनानि पोताः नौका इत्यादीनि आसन्। इदानीं गंगायां नौका किमर्थं चाल्यन्ते? कि इदानीं गंगायां नौका मनोरंजनार्थं चाल्यन्ते, कि अभी जो गंगा में नौका चलाई जाती है वो मनोरंजन के लिए चलाई जाती है। अगला प्रश्न है रिक्त स्थानानि पूरयत। ये पाठ में से ही दिए गए हैं तो ये रिक्त स्थान मैंने कर दिए हैं, यहाँ पर ये फिल कर दिए हैं, आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न है एतेषां शब्दानां रूपाणि लिखत उदाहरणार्थम। ये नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, उनके आपको शब्द रूप लिखने हैं और सप्तमी विभक्ति में आपको तीनों वचनों में लिखने हैं। एक उदाहरण इन्होंने दिया है, जैसे कि राम का दिया है इन्होंने, रामः जो शब्द है, क्योंकि रामः पुल्लिंग है तो आगे इन्होंने लिखा भी है कि कौन से लिंग का शब्द है। तो रामः का सप्तमी में बनेगा रामे रामयो रामेशु, लता का बनेगा लतायाम लतयो लतासु, नदी का नद्याम नद्यो नदीषु, वाटिका वाटिकायाम वाटिकयो वाटिकासु, गृहम गृहे गृहयो गृहेषु, बालिका बालिकायाम बालिकयो बालिकासु, पुस्तक का बनेगा पुस्तकम का पुस्तके पुस्तकयो पुस्तकेषु। अगला प्रश्न है एतेषां शब्दानां विलोम शब्दः लिखित, कि नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं उनका विलोम शब्द आपको लिखना है। पहला है चतुरः मूर्खः, धनिकः निर्धनः, मित्रम शत्रुः, विद्या अविद्या।
अगला प्रश्न है, एतेषां शब्दानां प्रयोगं कृत्वा वाक्यानि रचयत। नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, उनका वाक्य में आपको प्रयोग करना है। घटेषु घटेषु जलानि सन्ति, नद्याम नदी में। ये सब देखिए आपके इस पाठ में सप्तमी विभक्ति के विषय में का जो प्रयोग है वो बताया गया है, तो ज्यादातर जो शब्द हैं वो सप्तमी विभक्ति के ही हैं। तो घटेषु घटेषु जलानि सन्ति, नद्याम नद्याम मकरौ स्तः, हस्तः तव हस्तः अतीव मृदु, बालिकायां बालिकायां गुणाः विद्यन्ते। अगला है शिरसि, पशुपतेः शिरसि बाल भाव चंद्रः सुशोभितः। ग्रामेषु, भारतस्य अधिकांशतः जनाः ग्रामेषु निवसन्ति। विद्यालयेषु, विद्यालयेषु बालकानां सर्वांगीण विकासः भवति। फलेषु, फलेषु आम्रफलं मह्यं रोचते। देवयोः, देवयोः पूजनं करोमि। तो ये था पाठ 4 जिसका हिंदी अनुवाद और अभ्यास कार्य हमने आज किया। तो अगर आपको पाठ से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। जय तु संस्कृतम।